जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत है आप सभी का Guruji world exam study platform में। राष्ट्र हित में शिक्षा, this is Dheeraj Dwivedi from Guruji world. दोस्तों, आज की सुपर फास्ट वीडियो में सामान्य विज्ञान जो एक टफ पार्ट माना जाता है, संपूर्ण निचोड़ वो क्वेश्चन, ऐसे सौ प्रश्न जो एग्जाम में बार-बार आते हैं और बच्चे वहां पर थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाते हैं। तो चलिए पूरी सामान्य विज्ञान का सभी किताबों का निचोड़ एक वीडियो में 25 मिनट के आपको यहां पर देने होंगे और याद रखना है यह 25 मिनट आपके लाइफ के बहुत स्वर्णिम होने वाले हैं। एग्जाम के पहले यह वीडियो देखिए बहुत कंसंट्रेशन के साथ। पहला क्वेश्चन, लाल चींटियों में कौन सा अम्ल पाया जाता है? याद रखिएगा कि जो लाल चींटियां होती हैं जब भी वो काटती हैं तो आपके शरीर पर फफोले डाल देती हैं। उसका रीजन क्या होता है? उसमें एक अम्ल होता है जिसका नाम होता है फार्मिक एसिड। याद रखना है, क्लियर है? चलिए, टूटी हड्डियों को जोड़ने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो टूटी हड्डी को जोड़ने के लिए पीओपी, प्लास्टर ऑफ पेरिस की बात करेंगे तो दोस्तों प्लास्टर ऑफ पेरिस का इस्तेमाल किया जाता है। और हड्डियों के अध्ययन को ऑस्टियोलॉजिस्ट लॉजी कहा जाता है और जो इसका अध्ययन करता है, जो इसको मरम्मत करता है, उसको ऑस्टियोलॉजिस्ट कहा जाता है। क्लियर है? चलिए, फूलों के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो फूलों के अध्ययन को कहते हैं एंथोलॉजी और इसके उत्पादन को क्या कहते हैं? फ्लोरिकल्चर कहा जाता है। दूरबीन के आविष्कार आविष्कारक कौन है? तो याद रखना है, इस क्वेश्चन को इंपॉर्टेंट में नोट करना है कि दूरबीन का आविष्कार किसने किया है, तो गैलीलियो साहब ने किया है, यह भी आपको याद रखना है। क्वेश्चन नंबर फाइव, कार्य की इकाई क्या है? कार्य की इकाई दोस्तों जूल है, नोट कीजिएगा। क्लोरोफ्लोरोकार्बन को सीएफसी कहा जाता है। क्लोरो का मतलब सी, फ्लोरो का मतलब एफ, कार्बन का मतलब सी। अब क्लोरो का मतलब क्लोरीन होगा, फ्लोरो का मतलब फ्लोरीन होगा, कार्बन का मतलब कार्बन। और इसे दोस्तों किस नाम से जानते हैं? तो फ्रेयान या फ्रियान कहते हैं। और यह दोस्तों हमारी ओजोन परत के लिए काफी हानिकारक है। क्वेश्चन नंबर सेवन, एकमात्र अम्ल बताइए जो सोने को घोलता है, स्वर्ण को घोलता है। वैसे सोने को कोई घोल नहीं सकता, सोने को कोई समाप्त नहीं कर सकता, हजारों लाखों वर्ष ऐसे ही जमीन में रखा रहे तो इसको कोई समाप्त नहीं कर सकता, ऐसा माना जाता है। स्वर्ण को घोलने वाला एक अम्ल है, एग्जाम में पूछा जाता है, जिसका नाम है एक्वारेजिया। क्लियर है? फल विज्ञान के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो दोस्तों हमने यहां पर क्या देखा था, फूलों का अध्ययन। नहीं तो आप कहो कि सर एक जगह एंथोलॉजी बताए, तो एंथोलॉजी बेटा होता है फूलों का अध्ययन, और एक होता है फल विज्ञान, तो उसको पोमोलॉजी कहा जाता है, और फल के उत्पादन को पोमो कल्चर कहा जाता है। क्लियर है? चलिए, सेब को अगर दांत से काटेंगे या अमरूद को दांत से काटेंगे तो वो किस प्रकार के दांतों का आप प्रयोग करेंगे? तो आगे के दांत जो होते हैं वो कृंतक होते हैं दोस्तों, और सेब को जब काटेंगे तो आप कृंतक दांतों का इस्तेमाल करेंगे। अगर देखा जाए तो मनुष्य के जीवन में दो बार दांतों का विकास होता है, और अगर देखा जाए दोस्तों, यहाँ पर अगर ऑप्शन जाएगा भाई कृंतक के साथ, कौन से दो रंगों को मिश्रित करने से हरा रंग तैयार होता है? तो नारंगी और बैंगनी। इस क्वेश्चन को बहुत ट्रेंडिंग में माना जा रहा है, इस क्वेश्चन को ट्रेंडिंग में माना जा रहा है, नोट कीजिएगा। नारंगी और बैंगनी को मिला देंगे तो एक हरा रंग इस तरीके का रंग तैयार हो जाएगा। अगला, आरएनए का फुल फॉर्म क्या है? तो आरएनए का फुल फॉर्म आपको बताना है, राइबो न्यूक्लिक एसिड होता है। तो चलिए यहाँ पर एक मैं और पूछता हूँ, डीएनए का फुल फॉर्म क्या है या इसकी खोज किसने करी? तो वॉटसन एंड क्रिक ने करी, ठीक है ना। पुष्प विज्ञान के अध्ययन को क्या कहते हैं? तो दोस्तों देखिएगा, विज्ञान के अध्ययन को तो वही लगभग लगभग क्वेश्चन है जो मैंने अभी बताया था, फ्लोरिकल्चर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, वायुमंडल में उपस्थित कुल गैसों का कितना परसेंट नाइट्रोजन होता है? तो सर्वाधिक गैस कौन सी वायुमंडल में होती है अगर यह पूछा जाए तो नाइट्रोजन। दूसरा, कितना परसेंट होती है नाइट्रोजन? तो 78% होती है। चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले ईमानदारी से सिलेक्शन के लिए भैया, बहुत बढ़िया। किसका प्रयोग चिकित्सक रोगियों की जाँच में करते हैं? नहीं, चिकित्सक जो है रोगियों की जाँच में करते हैं। आपने देखा होगा स्टेथोस्कोप जो है जगह जगह पर आपके शरीर में लगाया जाता है। अगला है, सब्जी विज्ञान के स्टडी को क्या कहा जाता है? तो सब्जी विज्ञान की स्टडी को ओलेरीकल्चर कहा जाता है। रक्त शर्करा स्तर को अगर आपके शरीर में, आपके ब्लड में रक्त का, रक्त में शर्करा का स्तर यानी शुगर का जो आपका लेवल है वो नियंत्रित होना है तो वो कौन सा हार्मोन होगा? वो इंसुलिन होगा। खोज किसने करी बेटा? वेटिंग एंड वेस्ट ने करी। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का प्रयोग करके मोर्टार के प्लास्टर का निर्माण किया जाता है, इसे किसे नाम से जानते हैं, यानी कौन सा नाम है ये? तो ये दोस्तों इसे जो है चूना जल के नाम से जानते हैं, जो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का प्रयोग होता है और मोर्टार, मोर्टार में जो है प्लास्टिक का निर्माण किया जाता है, प्लास्टर का निर्माण किया जाता है। इंपॉर्टेंट है दोस्तों, प्रकाश संश्लेषण में सहायक पत्तियों के हरे पदार्थ को क्या कहते हैं? तो जो पत्तियों में हरा रंग होता है वो क्लोरोफ्लोरिक, क्लोरोफिल की वजह से होता है। और याद रहे कि जो पत्तियों में दोस्तों एक पदार्थ पाया जाता है जिसका नाम होता है मैग्नीशियम। क्वेश्चन में पूछा जाता है कि मनुष्य के ब्लड में कौन सी धातु होती है, तो होती है लोहा, एफी होती है। लेकिन पत्तियों में कौन सी धातु होती है? मैग्नीशियम होती है। मनुष्य का लाल रक्त किसकी वजह से लाल होता है? हीमोग्लोबिन की वजह से। पत्तियों का हरा रंग किसकी वजह से हरा होता है? क्लोरोफिल की वजह से। सारे डाउट क्लियर हो गए। चलिए, विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? विटामिन सी का रासायनिक नाम है एस्कॉर्बिक एसिड है, एस्कॉर्बिक अम्ल है। दोस्तों याद रखिएगा, 20 नंबर बार किसकी इकाई है? बार है वायुमंडलीय दाब की इकाई है। किसकी है? वायुमंडलीय दाब की इकाई है। अगला, मानव का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो मनुष्य का वैज्ञानिक नाम है होमोसेपियंस है। और याद रखना है कि अगर पूछा जाए किसका, बताइए, अगर मैं आपसे पूछूँ राना टिग्रीना किसका नाम है, कमेंट कीजिएगा। राना टिग्रीना किसका नाम है, जरा कमेंट कीजिएगा। मटर का वीजम सटाइवम है और गेहूँ का ट्रिटिकम सटाइवम। चलिए 22 नंबर, लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण हमारे शरीर में कहां पर होता है? बोन मैरो में, अस्थि मज्जा में होता है। समय कितना होता है? तो 120 डेज का समय होता है, यह भी आपको याद रखना है। और मरती कहां पर है? स्प्लीन या प्लीहा में मरती हैं। अगला, चेचक होने की वजह क्या है? तो चेचक दोस्तों, या हम अगर मैं बात करूं पोलियो एड्स चेचक, पोलियो एड्स चेचक एग्जाम में बहुत आते हैं, तो नोट कर लो, पोलियो एड्स चेचक ये वायरस से होते हैं। प्रतिरोध की एसआई इकाई क्या है? तो प्रतिरोध की एसआई इकाई है ओम है। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलेगा। चलिए, सबसे व्यस्त मानव का अंग कौन सा है? मनुष्य के अंग की बात करें तो दिल जो हार्ट होता है दोस्तों, H E A R T, याद रखिएगा। याद रखना है कि हार्ट एक ऐसा पार्ट है जो भैया सबसे जो है क्या रखता है, दिल जो है एक ऐसा पार्ट है जो व्यस्त रहता है। और आपको मैं बता दूं, दिल आपका ईसीजी के अंतर्गत आता है। इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम एक जांच होती है जो दिल की ही होती है, कई बार पूछा गया है क्वेश्चन में। बेकरी में साधारण तथा उपयोग किए जाने वाले बेकिंग सोडा वास्तव में क्या है? तो क्वेश्चन में पूछा जाता है कि बेकिंग सोडा जो होता है, खाने वाला सोडा होता है, उसका नाम क्या होता है? तो सोडियम बाइकार्बोनेट होता है। सोडियम कार्बोनेट धावन सोडा होता है, यह भी आपको जानना चाहिए। अनुवांशिकता की इकाई क्या है? तो अनुवांशिकता की इकाई जीन होती है, इंपॉर्टेंट है। और इसके खोज खोज कौन कर खोज करता कौन है? Gregor John Mendel. अनुवांशिकता के नियम की खोज किसने करी? ये देखो लिखा है ग्रेगरी जॉन मेंडल ने। इन्होंने किस पर ज्यादा प्रयोग किया? मटर के पौधों पर इन्होंने ज्यादा प्रयोग किया, ये बात आप याद रखिएगा। चलिए, कोशिका झिल्ली कहां पर पाई जाती है? दोस्तों कोशिका झिल्ली जो सेल होती है ये पादप और पशु कोशिका दोनों में पाई जाती है। ये भी क्वेश्चन पिछली बार एग्जाम में पूछा गया है। मानव शरीर की वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, मानव शरीर की सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी है? तो बेटा थायराइड ग्लैंड है, ठीक है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है अंतःस्रावी, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पानी का अधिकतम घनत्व कितना होता है? 4 डिग्री सेल्सियस पर पानी का अधिकतम घनत्व होता है, क्योंकि एक ऑप्शन 100 डिग्री सेल्सियस होता है जो बच्चे गलत कर देते हैं, क्योंकि घनत्व पूछता है, बच्चे टेम्परेचर लगा देते हैं। 100 डिग्री बेटा कभी मत लगाना, क्योंकि घनत्व पूछ रहा है, 4 डिग्री सेल्सियस पर घनत्व होता है। क्वेश्चन नंबर 32, निकट दृष्टि दोष को दूर करने के लिए किस लेंस का उपयोग? अवतल लेंस का, और दूर दृष्टि के लिए उत्तल लेंस का। ताजमहल दुष्प्रभावित हो रहा है, ताजमहल का रंग पीला क्यों पड़ रहा है सफेद से? क्योंकि एसिड रेन की वजह से पड़ रहा है, और उसमें जो कारक है वो है सल्फर डाइऑक्साइड, SO2 उसमें बहुत खराब कारक है। सर्वग्राही ब्लड ग्रुप कौन सा होता है? एवी होता है। और सर्वदाता कौन सा होता है बेटा? ओ होता है, ये भी याद रखिए। अगला, शरीर के किस अंग में आयोडीन संचित रहता है? तो थायराइड ग्लैंड में आयोडीन संचित रहता है, इंपॉर्टेंट है, नोट कीजिएगा। समतल दर्पण की नाविक बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, इस क्वेश्चन को हर बार देखा जाता है क्योंकि इसमें ऑप्शन होते हैं 0, 100, अनंत या फिर 1000, इस तरीके के ऑप्शन होते हैं। तो समतल दर्पण की नाविक की जो आ, आ, जो डिस्टेंस होती है वो दोस्तों अनंत होता है, क्योंकि इसमें जो है अनंत चित्राणि बनते हैं। क्वेश्चन नंबर 37, ध्वनि की प्रबलता किस पर निर्भर करती है? ध्वनि की प्रबलता प्रबलता जो है आयाम पर निर्भर करती है। चाय में कौन सा उत्तेजक, जो चाय में उत्तेजना पैदा करने वाला अम्ल है, वो कौन सा होता है? वो कैफीन होता है। ठीक है, चलिए, फाइलेरिया रोग किसके कारण होता है? ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, कृमि के कारण होता है। फाइलेरिया से क्या होता है? इसमें पैरों में सूजन भी आ जाती है, कभी-कभी शरीर के बहुत से हिस्से ऐसे हैं जो स्वेलिंग कर जाते हैं। मानव मूत्र होता है तो मानव मूत्र जो होता है वो एसिडिक होता है, अम्लीय होने का कारण है जिसका सात से पीएच कम होता है। पीएच का फुल फॉर्म क्या होता है? पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन होता है। चलिए, विटामिन ए का रासायनिक नाम क्या है? तो विटामिन ए का रासायनिक नाम है रेटिनॉल है, और विटामिन ए जो होता है वो फैट सॉल्युबल विटामिन होता है, यानी वसा में घुलनशील विटामिन होता है। अगर हम बात करें विटामिन बी और सी, ये होते हैं जल में घुलनशील विटामिन। क्रायोजेनिक इंजनों का अनुप्रयोग कहाँ किया जाता है? तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आजकल ये क्वेश्चन बदलते पैटर्न के साथ पूछा जा रहा है। रॉकेट टेक्नोलॉजी में कर किया जाता है और यह निम्न ताप पर आधारित होते हैं। अगला, मानव रक्त का पीएच कितना होता है? 7.4 होता है। याद रहे कि 7.4 एक सात से बड़ा मान है तो ये क्षारीय होता है। विटामिन ए की कमी के कारण क्या होता है? नाइट ब्लाइंडनेस होता है, यानी रतौंधी नामक रोग होता है, इसको इंग्लिश में नाइट ब्लाइंडनेस कहते हैं। मशरूम क्या है बेटा? मशरूम एक कवक है। रुधिर किस प्रकार का एक ऊतक है? रुधिर एक संयोजी ऊतक है, वो भी तरल संयोजी ऊतक है, जिसका पीएच मान कितना होता है? 7.4 होता है। और रक्त के अध्ययन को क्या कहा जाता है? हिमेटोलॉजी कहा जाता है। क्या? हिमेटोलॉजी कहा जाता है, नोट किया जाए। चलिए, मनुष्य के जीवन काल में कितने दांत जो है दो बार विकसित होते हैं? देखिएगा कितने दांत दो बार, मैंने अभी ऊपर कुछ और बताया था लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन बदल चुका है। कितने दांत दो बार विकसित होते हैं? तो याद रखना है कि 20 दांत दो बार विकसित होते हैं। सांप का जहर दोस्तों होता है प्रोटीन। सांप का एक जहर जो होता है, जहर जो होता है, जो हम कहते हैं भाई ये जहर है, तो उसका अगर जहर निकाला जाए तो उसको एक प्रोटीन माना जाता है। हमेशा याद रखिएगा, उस जहर को प्रोटीन माना जाता है। भारत में चार प्रकार के केवल विषैले सांप हैं, बाद बाकी कोई भी सांप विषैला नहीं है, जिसमें किंग कोबरा बहुत ज्यादा विषैला है। कैल्शियम एल्यूमिनेट तथा कैल्शियम सिलिकेट का मिश्रण क्या कहलाता है? वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, हर घर में इसका प्रयोग होता है, सीमेंट कहलाता है। तो कैल्शियम एल्यूमिनेट और कैल्शियम सिलिकेट सीमेंट बनाता है। मानव शरीर में सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला तत्व तो ऑक्सीजन होता है। अगर वायुमंडल में ऑक्सीजन की मात्रा पूछे तो वायुमंडल में ऑक्सीजन की मात्रा 21% होती है और मनुष्य के शरीर में तत्वों की मात्रा ऑक्सीजन जो है सबसे ज्यादा होती है। ठीक है, चलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लिए, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। वीडियो को हम अंतिम छोर पर ले आए हैं, आधा हमने वीडियो 12 मिनट में खत्म किया है और आने वाले 50 क्वेश्चन हम 10 मिनट में खत्म करेंगे। मनुष्य के रक्तचाप को किस ध्वनि से मापा जाता है? ब्रोंकियल धमनी के साथ। ये दोस्तों पूरी आपकी जो है पूरा आपका वीडियो सामान्य विज्ञान का, क्या पूरा वीडियो आपका सामान्य विज्ञान का खत्म होने वाला है और निचोड़ आपका सभी किताबों का है। हास्य गैस का रासायनिक नाम क्या है? नाइट्रस ऑक्साइड है, इसको हम हिंदी में कहते हैं, यानी रासायनिक सूत्र में N2O के नाम से जानते हैं।
मनुष्य के पाचन की क्रिया कहाँ से शुरू होती है? तो मनुष्य का पाचन जो है मुख से शुरू होता है, क्योंकि यहाँ पर एक होता है क्या, एक टाइलिन नामक क्या होता है, एंजाइम होता है। शकरकंद किसका रूपांतरण है? शकरकंद एक जड़ का रूपांतरण है, ये याद रखिएगा। पक्षियों को उड़ने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो पक्षियों के उड़ने की प्रक्रिया जो है ब्रेलिंग कहलाती है। क्या कहलाती है? ब्रेलिंग पद्धति कहलाती है। गति प्रेरक किससे संबंधित है? तो बेटा गति प्रेरक जो है हृदय से संबंधित है, और हृदय मनुष्य का एक ऐसा पार्ट है जो सबसे ज्यादा व्यस्त रहता है। चलिए, किस हार्मोन्स को आपातकालिक हार्मोन कहा जाता है? सत्तावन नंबर कह रहा है कि कौन सा ऐसा हार्मोन्स है जो आपातकालीन हार्मोन्स कहलाता है? वो एड्रिनल है। बुद्धि का केंद्र स्थित है दोस्तों, बुद्धि का केंद्र है प्रमस्तिष्क स्थित है, यानी बुद्धि का जो केंद्र होता है वो क्या है? प्रमस्तिष्क। बुद्धि के कौन से पार्ट हैं? जैसे अगर हम सिर के पार्ट देखें तो ब्रेन के पार्ट होते हैं सेरिवेलम, सेरिब्रम, प्रमस्तिष्क, अग्रमस्तिष्क, है ना। तो ये प्रमस्तिष्क जो है बुद्धि का केंद्र है। कौन सा एंजाइम रक्त, रक्त का थक्का बनने में सहायता करता है? तो कौन सा एंजाइम है जो रक्त का थक्का बनने में सहायक होता है? तो रेनिन एंजाइम होता है, और ये रेनिन एंजाइम जो है पेट से संबंधित है। दूध का दही में जमने के कारण, यानी दूध का जो दही में जमता है, दूध जो होता है वो दही में क्यों जमता है, उसका कारण क्या है? लैक्टोबैसिलस उसका एक कारण है, जो एक क्या है, एक जीवाणु है। दूध से दही जब तभी जमेगा जब उस, उसमें बैक्टीरियल प्रभाव होगा, यानी दूध हमेशा दही तभी जमाएगा जब जीवाणु की उपस्थिति होगी, और जीवाणु कौन सा होता है? लैक्टोबैसिलस होता है। जुकाम किसके कारण होता है? जुकाम वायरस के कारण होता है, वायरल डिजीज है तो ये वायरस से हो जाएगा ही, ठीक है। चलिए, विज्ञान की वह शाखा जो बुढ़ापे की प्रक्रिया का स्टडी करती है, बुढ़ापे के अध्ययन को क्या कहा जाता है? इंपॉर्टेंट नहीं, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जेरेंटोलॉजी कहा जाता है। जेरेंटोलॉजी में बुढ़ापे की स्टडी करी जाती है। प्रोटीन की इकाई क्या है? तो एमिनो एसिड, जो अमीनो अम्ल होता है दोस्तों, वो होती है प्रोटीन की इकाई। हमारे शरीर के किस अंग में एंटीबॉडी बनते हैं? इंपॉर्टेंट है, टॉन्सिल्स की बात करेंगे दोस्तों। अगला, रेडियो एक्टिवता की खोज किसने करी? हेनरी बेकरेल ने करी। काफी पुरस्कार इस पर मिले, एक नहीं दो दो मिले। पेसमेकर का संबंध शरीर के किस अंग से है? हृदय से संबंधित है। अगला, मानव शरीर की किस ग्रंथि को मास्टर ग्लैंड कहा जाता है? मास्टर ग्लैंड कहा जाता है वो पीयूष ग्लैंड होती है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट दोस्तों। और ये कहां पर अवस्थित होती है, जरा कमेंट कीजिएगा, क्या ब्रेन में अवस्थित होती है? जल्दी से जवाब दीजिए। कार्बन का सर्वाधिक शुद्ध रूप कौन सा है? तो हीरा है दोस्तों। अगर कार्बन जो है सौ परसेंट में बदल जाए, कोयला सौ परसेंट में अगर बदल जाए तो वो हीरा बन जाता है पृथ्वी के नीचे, याद रखिए। एक्सरे का आविष्कार किसने किया? मिस्टर रॉन्टजन ने किया। किस धातु का प्रयोग मानव के द्वारा सबसे पहले किया गया? तो तांबे का प्रयोग सबसे पहले किया गया। अगला, अंतरिक्ष यात्री को वह आकाश कैसा दिखाई देगा? पृथ्वी पर अगर खड़ा होकर देखेगा तो पृथ्वी से आकाश नीला दिखाई देगा। यहीं पर अगर आप अंतरिक्ष में जाते हो फिर अब ऊपर देखते हो तो आकाश काला दिखाई देगा। क्यों? क्योंकि प्रकीर्णन की वजह से वह नीला दिखाई देता है, कणों की वजह से। खट्टे फलों में क्या होता है? साइट्रिक एसिड होता है। दूध में आपका क्या होता है? लैक्टिक एसिड होता है। चींटियों में क्या होता है? फार्मिक एसिड होता है। चलिए, जीवाणुओं की कोशिका भित्ति बनी होती है, वसा और सेलुलोज से बनी होती है। इंपॉर्टेंट है, पूछा गया क्वेश्चन है। प्लाज्मा झिल्ली किसकी बनी होती है? तिहत्तर चौहत्तर दोनों इंपॉर्टेंट है, लिपिड एवं प्रोटीन। तो इसको लिपिड एवं प्रोटीन में याद रखना है। एक बार स्क्रीनशॉट लीजिएगा, वसा एवं सेलुलोज में याद रखना है। कोशिका भित्ति का अवयव क्या है? सेलुलोज है। जीन को वहन करने वाली अनुवांशिक इकाई को बताइए तो गुणसूत्र, और गुणसूत्र कितने होते हैं? 23, 23, 46 होते हैं, पेयर में होते हैं, ठीक है ना, याद रखिएगा। नाइट्रोजन किसका अनिवार्य घटक होता है? तो नाइट्रोजन होता है प्रोटीन का अनिवार्य घटक। सिगरेट में कौन सा, सिगरेट के धुएँ में कौन सा प्रदूषक है? सिगरेट के धुएँ में कार्बन मोनोऑक्साइड मुख्य है और निकोटीन तो आपका उत्तेजक पदार्थ है। तो कार्बन मोनोऑक्साइड जिसको हम सीओ के नाम से जानते हैं, सीओ इसका रासायनिक सूत्र है, तो सीओ कार्बन मोनोऑक्साइड है, यह धुएँ में उपस्थित होता है। पृथ्वी पर दिन रात कैसे होते हैं? तो दैनिक गति के कारण पृथ्वी पर दिन रात होते हैं। अगर पूछा जाए ऋतु कैसे होती है, तो ऋतु होती है वार्षिक गति के कारण, ठीक है ना, वार्षिक गति के कारण जो हम कहते हैं कि भाई सूर्य के चक्कर लगाती है। गुर्दे की कार्यात्मक इकाई है तो नेफ्रॉन, और न्यूरॉन दोस्तों याद रखना है, न्यूरॉन तंत्रिका तंत्र की इकाई है, तंत्रिका तंत्र की इकाई है न्यूरॉन, और नेफ्रॉन क्या है? गुर्दे की कार्यात्मक इकाई। सभी तेल किस कार्बनिक यौगिक के आ, से जाने जाते हैं? तो सभी तेल किस कार्बनिक यौगिक के नाम से जाने जाते हैं? तो हाइड्रोकार्बन। आप देखिएगा जितने भी आप डब्बे खरीदते हो, चाहे वो डालडा खरीदते हो, चाहे वो कोई भी रिफाइनर रिफाइन खरीदते हो, तो उसमें हाइड्रोकार्बन का मिश्रण होता है। शुष्क सेल का एनोड बना होता है, कार्बन का बना होता है। मधुमक्खी का प्रजनन एवं प्रबंधन क्या कहलाता है? एपीकल्चर कहलाता है। तो एपीकल्चर के अंतर्गत मधुमक्खी का प्रजनन एवं प्रबंधन किया जाता है, इंपॉर्टेंट है। सीसे के संचलय, संचयन वाले सेल में किस अम्ल का प्रयोग होता है? तो फास्फोरिक एसिड का प्रयोग होता है। किस तत्व के गुणों को प्रदर्शित कर किया जाता है, यानी किस त, कोई भी किसी भी तत्व है, अगर कोई भी आपने देखी होगी भाई सारणी है जिसमें कैल्शियम है, जिसमें नाइट्रोजन है, जिसमें आपका नियान है, है ना, तो आपने भाई सारणी भी देखी होगी। तो हम ये कहते हैं कि परमाणु क्रमांक जो है किसी भी तत्व के गुणों को प्रदर्शित करने में सहायता करेगा। जो वाइल होता है यानी पित्त जमा होता है, वो कहां पर? पित्ताशय में जमा होता है, गाल ब्लैडर में जमा होता है। महासागर में डूबी हुई वस्तुओं को जानने के लिए हम सोनार का यूज करते हैं, जो आजकल नाविक के रूप, नाविक जो है इसका यूज करते हैं। जैसे अगर इंडियन नेवी है तो सोनार का यूज करेगी, कोई भी चीज अगर गुम हो गई है तो सोनार का यूज करी जाए, की जाएगी।
सेकंड के, सेकंड लोलक का काल अवधि कितना होता है? क्वेश्चन में कई बार पूछा गया, उसमें एक ऑप्शन होता है एक सेकंड। तो बच्चों को लगता है कि सेकंड लोलक है तो उसका एक सेकंड आंसर होगा, नहीं। सेकंड लोलक का जो काल होता है वो दो सेकंड होता है। अगला, वे पदार्थ जो चुंबक से कम प्रतिकर्षित होते हैं वो क्या कहलाते हैं? तो प्रतिचुंबकीय पदार्थ कहलाते हैं, याद रखो। विद्युत चुंबक में क्रोड के रूप में इस्तेमाल क्या होता है? तो मृदु लोहा होता है। इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उसमें ढलवा लोहा, पिटवा लोहा, मृदु लोहा, कठोर लोहा। तो विद्युत चुंबक में जो लोहा होगा वो होगा मृदु लोहा। स्नेल का नियम किससे संबंधित है? प्रकाश के अपवर्तन से। बेहतरीन क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट। कांच में, कांच में किस रंग का अपवर्तन सबसे कम होता है? लाल रंग। इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट भैया, लाल रंग का जो है अपवर्तनांक सबसे कम होता है। तारों के टिमटिमाने का कारण क्या है? इंपॉर्टेंट है, वायुमंडल का जो अपवर्तन होता है उसी की वजह से तारे टिमटिमाते हैं। ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि धूप के चश्मे की पावर कितनी होती है। ऑप्शन में सौ देता है, माइनस वन, प्लस वन, फिर जीरो दे देता है, तो वहाँ पर जीरो डायोप्टर लगानी है। धूप के चश्मे की पावर होती है जीरो डायोप्टर। और पावर जो चश्मे होते हैं उनकी पावर का जो वो होता है, पैमाना होता है, वो डायोप्टर होता है। मायोपिया का दूसरा नाम क्या होता है? निकट दृष्टिदोष। इसको दूर करने के लिए अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है। पुरुष में पुरुषत्व के लिए कौन से गुणसूत्र का होना आवश्यक है? तो एक्स वाई होना आवश्यक है, और महिलाओं में एक्स एक्स। याद रखिएगा, पुरुष आ जाए तो एक्स वाई लगाना है, महिलाएं आ जाए तो एक्स एक्स लगाना है। ये किस, किसके ऊपर आधारित है? ये मेंडल के सिद्धांत पर आधारित है। मूत्र का पीला रंग किसकी वजह से होता है? तो यूरोक्रोम की वजह से होता है। मूत्र की बात करें दोस्तों, आपको मैं बता चुका हूं, यह एसिडिक पद्धति में आता है। रक्त का थक्का बनाने में सहायक विटामिन होता है, विटामिन के होता है। और अंतिम क्वेश्चन दोस्तों आपके स्क्रीन पर, वीडियो को लाइक करने की क्षमता अगर है तो कर दीजिए, वीडियो को चैनल को सब्सक्राइब करने की क्षमता है तो कर दीजिए, क्योंकि यहाँ पर क्लासेस मिलती हैं सुपर फास्ट में। हमने आपसे कहा था 12 मिनट में 50 क्वेश्चन हुए और 10 मिनट के अंदर 50 क्वेश्चन यानी 20 मिनट की ये वीडियो। कहा तो मैंने था आपसे 25 क्वेश्चन 25 मिनट में कराएंगे, लेकिन 20 मिनट के अंदर हमारा मुद्दा रहता है केवल पढ़ाना, फालतू की बात बकवास करने की कोई भी यहाँ पर चीज़ें नहीं है, क्योंकि हमारे पास भी समय कम है और आपके पास भी समय कम है। इसलिए करंट अफेयर से लेकर सारे सब्जेक्ट को बहुत सुपर फास्ट में पढ़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लो। दूध का धवल रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? केसिन की वजह से। सब्सक्राइब करने के साथ टेलीग्राम पर पीडीएफ को प्राप्त करने के लिए इतना सर्च करें, G U R U J I की space W O R L D, ऐसा लोगो मिलेगा, ज्वाइन कर लें। वंदे मातरम, इंकलाब जिंदाबाद। रेड बटन को दबा के सब्सक्राइब करने के लिए हर बहन हर भाई का दिल से धन्यवाद। आप सभी के माता पिता को मेरा प्रणाम, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल, ताल ठोक कर जय महाकाल।